इसके खिलाफ कोई मुद्दा उठाया गया?
सरकारी वकील के वहां ना पहुंचने की वजह से भर्ती पे स्टे लग गया। मैं हरियाणा पुलिस का चयनित अभ्यर्थी हूं। बाद में उन्हें पता चला कि उनसे कुछ गलती हुई है। तो हमारा कहना यह है कि यहाँ कमी थोड़ी सी सरकार की भी और कमीशन की भी है। खट्टर साहब ने जो इससे पहला सदन था जो फरवरी में हुआ था, उसमें माफी मांगते हुए कहा था कि हमसे गलती हुई है, हम इसको वापस लेते हैं। सत्रह जून को इसका परिणाम निकाल दिया गया इस भर्ती का।
दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, हरियाणा सरकार ने बहुत सारी नौकरियां निकाली हैं। नौकरियों को पूरा करने के लिए सरकार हमेशा तत्पर रहती है, लेकिन इस सरकार में कितनी भर्तियां निकली हैं और कितनी भर्तियां पूरी हुई हैं, इसके ऊपर आज हम बात करते हैं। हमारे साथ जुड़े हैं नारनौंद शहर के कुछ बच्चे और इसके भर्तियों के ऊपर इन बच्चों की अपनी खुद की मन की क्या मंशा है और क्या इनकी अपनी राय है, ये बताएंगे। भाई, नौकरियां किस हद तक तो पूरी की गई हैं और कितनी नौकरियों में कमियां और कितनी धांधलियां हैं। चलो आज हम इन बच्चों से पूछते हैं। तो नमस्कार सर।
नमस्कार भाई, मेरा मेरा नाम रौनक है और मैं हरियाणा पुलिस का चयनित अभ्यर्थी हूँ।
हाँ जी।
तो सबसे पहले तो ये है कि भाई पत्रकार बंधुओं का और छायाकार बंधुओं का धन्यवाद, क्योंकि आप हमारी आवाज बनके एक समाज में हमारा मुद्दा पहुंचाते हैं, जिससे हमारा मुद्दा हाईलाइट होते होता है और थोड़ा सा हमें उसका भाई सपोर्ट मिलता है उस चीजों का।
तो सर आप हमें बताइए, जो हरियाणा सरकार में अब जो भर्तियां निकली थी पुलिस की, उसके ऊपर आपका क्या कहना है?
सर आज हम उसी मुद्दे को लेकर आपके पास पहुंचे, पत्रकार बंधुओं के पास। उसमें क्या है कि सबसे पहले शुरू करते हैं, ये भर्ती दो हज़ार उन्नीस में पहली बार निकाली गई थी और इसके बाद दो हज़ार बीस में इसको री एडवर्टाइज किया गया। लगभग लगभग डेढ़ साल बाद इसका पेपर हुआ नवंबर में, दिसंबर में। उसके बाद अब जनवरी दो हज़ार इसमें बाईस में फरवरी में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और हाइट चेस्ट होके पूरी हो चुकी है। तो सत्रह जून को इसका परिणाम निकाल दिया गया, इस भर्ती का परिणाम निकाल दिया गया और छह जुलाई को कोर्ट में केस लगा हुआ था, इसकी हियरिंग थी। सरकारी वकील के वहां ना पहुंचने की वजह से भर्ती पे स्टे लग गया।
जैसा कि हम हमको भी सुनने में मिला है अभी हरियाणा पुलिस की भर्ती पे कोर्ट केस चल रहा है, तो उसके खिलाफ आप सबका क्या कहना है?
कोर्ट केस चल रहा है जिसमें कोर्ट की तो कोई गलती नहीं है, क्योंकि सबका संवैधानिक हक है कि भाई जो भी जाता है वो केस कर सकता है, भाई अपना संवैधानिक हक सबका है। तो हमारा कहना यह है कि यहाँ कमी थोड़ी सी सरकार की भी और कमीशन की भी है, और वो कमी को मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि भाई छह जुलाई को जो हियरिंग थी उस पर सरकारी वकील का ना पहुंचना, वो एक नेगेटिव पॉइंट चला गया सबसे पहले तो। और उसी दिन जयश्री ठाकुर जज हैं इसमें मामले में, उन्होंने स्टे दे दिया। उसका कारण मैं आपको बताता हूँ शुरू से ही क्या रहा है कि सबसे पहले फीमेल कांस्टेबल का रिजल्ट निकाला गया परसेंटाइल से, जो जिसकी कट ऑफ सौ से भी ऊपर जाके लगी, ठीक है। बाद में उन्हें पता चला कि उनसे कुछ गलती हुई है, उन्होंने रिजल्ट वापस ले लिया। खट्टर साहब ने जो इससे पहला सदन था जो फरवरी में हुआ था, उसमें माफी मांगते हुए कहा था कि हमसे गलती हुई है, हम इसको वापस लेते हैं and we will reform it, और इसको हम सुधार करके रेक्टिफाई करके हम दोबारा रिजल्ट देंगे परिणाम।
आपको क्या लगता है कि सरकार अब जो विधानसभा सत्र चला था इसके अंदर इसके खिलाफ कोई मुद्दा उठाया गया?
जी, मैं तीन दिन से विधानसभा में बैठा था, वहाँ पे ही गया हुआ था। तो जितने विपक्ष के नेता हैं सबसे मैं मिला था, हुड्डा साहब से मिला, अभय चौटाला से मिला, बलराज कुंडू से मिला, गीता भुक्कल जी से मिला, सबसे मिला था। सबको मैंने ये कहा था कि जी ये ऐसे ऐसे हमारा मुद्दा है, प्लीज़ आप विधानसभा में उठाइए ताकि सरकार इसको पूरा करने के लिए अब कुछ ना कुछ अपना तत्परता दिखाए या भाई उस पर कुछ बोले। लेकिन क्या हुआ कि सिर्फ एक बलराज कुंडू भाई साहब ने इसका मुद्दा उठाया और उसके ऊपर भी खट्टर साहब का या फिर भाई सरकार का कोई एक्शन नहीं है, कोई रिप्लाई नहीं आया अभी तक, और हम अभ्यर्थी ऐसे ही घूम दर बदर घूमते फिर रहे हैं।
क्या बलराज कुंडू के अलावा और भी किसी एमएलए विधायक ने आपका साथ दिया है?
जी, मैं कह सकता हूँ बात तो मेरी बहुत सारों से हुई थी, पर्सनली मैं मिल के भी आया था, मीटिंग हुई थी मेरी, लेकिन आ, एक बलराज कुंडू जी ने वो मुद्दा उठाया है विपक्ष में और किसी ने उठाया नहीं। बाकी हम कोशिशें और
आपकी मांगों को लेकर विपक्ष कितना मजबूत है?
विपक्ष पहले तो हम जब रिजल्ट का मुद्दा लेकर घूम रहे थे ना, तब भी बहुत सारे हमने प्रोटेस्ट किए थे। उस टाइम तो बहुत सारे विपक्ष के साथी हमारे साथ थे, लेकिन अब जब सदन में बहुत सारे हरियाणा पुलिस का मुद्दा थोड़ा सा कमजोर माना गया, क्योंकि और बहुत सारे मुद्दे जैसे आपने पता है कि डीएसपी पंचकुला जो मारे गए हैं और विधायकों को धमकी मिल रही है, वो मुद्दे थोड़े से ज़्यादा हाईलाइट में रहे।
और जैसा कि हमें भी सुनने में आया सर, ये जो सरकारी वकील हैं, सरकारी वकील होते हुए ये बच्चे प्राइवेट वकील क्यों कर रहे हैं आजकल?
जी ऐसा है, ये बात बड़ी खोल के बताना चाहूँगा मैं आपको, इसको बड़ा ध्यान से सुनिएगा कि बच्चे कह रहे हैं कि भाई सरकारी वकील तो पहुंच नहीं रहा है, सरकार की तरफ से कमी है या कमीशन की तरफ से कमी है। तो बच्चे कह रहे हैं कि मैम प्राइवेट वकील कर लेते हैं, लेकिन प्राइवेट वकील करने का मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा कि सबसे पहले बड़ी बात तो ये है कि प्राइवेट वकील की कि ऐसा है कि जो प्राइवेट वकील करेंगे ना भाई वो थर्ड पार्टी कहलाता है, क्योंकि फर्स्ट पार्टी के केस करने वाले होगी, सेकंड पार्टी सरकार होगी, थर्ड पार्टी वकील हम करेंगे, ठीक है। एक भर्ती है आईटीआई की भर्ती, वो पिछले डेढ़ साल से चल रही है और वो इसीलिए आज तक उसकी ज्वाइनिंग नहीं हो रही है क्योंकि उसमें थर्ड पार्टी वकील डाला गया, आज तक उसकी ज्वाइनिंग नहीं हो रही है। और थर्ड पार्टी वकील की दूसरी सबसे बड़ी बात है कि ये कि अगर हम थर्ड पार्टी वकील कर लेना तो सरकार या फिर कमीशन उनका तो कोई दायित्व नहीं रह जाता फिर अगर हम थर्ड पार्टी वकील कर ले तो। लेकिन ऐसा हुआ है कि जिस भी भर्ती में अभी रिसेंट एक भर्ती हुई है एमपीएसडब्ल्यू की, वो भर्ती भी कोर्ट केस हो रखा था, लेकिन जिस दिन एजी साहब पहुंचे उसी दिन वो भर्ती क्लियर होगी और उसी दिन उन, अगले दिन उनकी ज्वाइनिंग होगी। तो प्राइवेट वकील करना हमारे लिए थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता है क्योंकि सरकार अपने हाथ पीछे खींच सकती है। अब आप एक बात बताइए, आप लोगों को तो जानकारी हो कि एक संवैधानिक पद का आदमी चेयरमैन बोलते हैं जिसको, तो कुछ बच्चे वहां पर प्रोटेस्ट करने के लिए गए थे, तो उन्होंने कहा कि भाई आप प्राइवेट वकील कर लीजिए, अरे कमीशन का चेयरमैन है तू संवैधानिक पद के ऊपर बैठा है और तू प्राइवेट वकील की मतलब आप प्राइवेट वकील की ये कह रहे हो कि आप प्राइवेट वकील, क्योंकि सरकार में कुछ मतलब सरकार का कोई दायित्व नहीं है क्या, या सरकार में मतलब भाई कोई इच्छा शक्ति है, उनकी मंशा नहीं है भर्ती पूरा करने की।
हाँ जी, हाँ जी।
तो मैं ये कहना चाहता हूं कि प्राइवेट वकील करने की बजाय हम एजी पे या फिर भाई कमीशन पे या मुख्यमंत्री साहब से मिलके उनसे हाथ जोड़ के हम रिक्वेस्ट करें, सर हमारी भर्ती पूरी कर दीजिए।
और जो ये दुर्गा शक्ति के बारे में भी हमें पता चला, दुर्गा शक्ति की तो पेपर हो चुका है और इसके ज्वाइनिंग के खिलाफ आपकी क्या राय है?
<laughs> ऐसा है सर कि दुर्गा शक्ति की तो मतलब सब कुछ हो चुका है, बायोमेट्रिक ज्वाइनिंग वगैरह सब मतलब इनके डॉक्यूमेंट भी जमा हो चुके हैं। तो उनके लिए तो हम यही अरदास करना चाहते हैं डीजीपी पुलिस से, भाई अब तो उनके हाथ में है कि अब कम से कम और नहीं तो जी इन बच्चियों की तो ज्वाइनिंग करवा लीजिए, क्योंकि इनका तो सब मामला क्लियर है ना, इनकी कोई भर्ती पे कोर्ट केस है, कुछ भी नहीं है। तो सरकार चाहे तो इनको जल्द से जल्द भर्ती करवा सकती है। तो मैं तो यही कहना चाहता हूँ, भर्ती कर लीजिए इनको।
तो सर आपको कितना लगता है कि जब आपकी हरियाणा पुलिस की भर्ती पर केस हो, आपका मुद्दा उठ भी नहीं रहा विधानसभा स्तर के अंदर, और जो ये दुर्गा शक्ति के हैं तो पुरानी भर्तियां आपकी पेंडिंग पड़ी है, अभी तक कोर्ट केस लगे हुए, तो आपको किस हद तक लगता है कि जल्दी से जल्दी दुर्गा शक्ति का ज्वाइनिंग बच्चों की हो जाएगी?
ऐसा है जी, आ, फिलहाल तो प्रोसेस तो चल रहा है, कम क्या नाम है जो एच ए पी मधुबन है या सुनारिया, वहाँ से हमने थोड़ा बहुत पता किया है कि उनकी ज्वाइनिंग की प्रोसेस तो चल रही है, लेकिन वो भी उनका भी रिजल्ट आया हमसे भी पहले अप्रैल में आ चुका है उनका रिजल्ट, छः महीने होने को होने तो लेकिन उनकी ज्वाइनिंग तो कम से कम सरकार को करवा देनी चाहिए।
तो इनकी ज्वाइनिंग सर क-, कब तक हो जानी चाहिए थी पहले?
आ, इनकी ज्वाइनिंग तो तुरंत प्रभाव से जब रिजल्ट आ गया था एक महीने के अंदर अंदर इनकी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन, प्री ज्वाइनिंग और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा के इनको तो ज्वाइन करवा देना चाहिए था।
और सर आप
भारी कमी हो रखी पुलिस की।
एक क्वेश्चन हो रहा है सर मेरा आपसे, जो सरकार ये कह रही है भी ना पैसा लगता, ना कोई खर्चा, ना कोई पर्ची चल रही, उसके खिलाफ आपका क्या कुछ है?
देखो मैं तो इतना कह सकता हूँ जी, फिलहाल के लिए तो जो सरकार बड़े-बड़े वादे करती है ना कि भाई बिना खर्ची बिना पर्ची पारदर्शिता से भर्ती, अब फिलहाल तो एक जुमले बन के रह गए, क्योंकि जब से मनोहर सरकार टू आई है दो हज़ार उन्नीस से आज तक एक भी भर्ती कंप्लीट नहीं हुई है, एक भी आदमी को रोजगार नहीं मिला है।
लेकिन मुख्यमंत्री तो ऐसा बोल रहे हैं, हर बार बोलते हैं जब भी इनके सामने मुद्दा जाता है भाई बच्चों के रोजगार के खिलाफ, वो कहते हैं हमने तो लाखों में बच्चों को रोजगार दिया है।
देख मुख्यमंत्री साहब से मैं मतलब भाई हमारे बुजुर्ग हैं बड़ी, हम उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन ये कहना चाहता हूँ कि जी दो हज़ार उन्नीस से जब कि आपकी सरकार आई है ना, तब से एक भी भर्ती कंप्लीट नहीं हुई है, ज्वाइनिंग नहीं हुई है किसी की, मतलब लगभग लगभग कह लो आप अभी हरियाणा पुलिस की सबसे बड़ी भर्ती है, ये भी कोर्ट में जाके खड़ी कर दी है।
लेकिन सर सरकार तो ये भी कह रही है कि आने वाले समय में कम से कम पचास हजार बच्चों को रोजगार दिया जाएगा, उसके ऊपर आपकी क्या राय है? अभी सरकार अपने वचनों पर खरा उतरेगी या नहीं उतरेगी, या फिर पिछली भर्तियों की तरह जुमलेबाजी करती रहेगी?
सर ऐसा है, सी ई टी दो हज़ार बीस, पंद्रह जनवरी दो हज़ार बीस को सी ई टी का एक ड्राफ्ट लाया गया था, दो हज़ार बीस से लेके दो हज़ार बाईस की आप देख लो जुलाई ढाई साल हो चुके हैं, उसका नाम लेके सी ई टी का नाम लेके नौ हज़ार आठ सौ सतासी पद अठारह भर्तियां वापस ले ली गई। ये कह के हम सी ई टी के थ्रू भर्ती करेंगे। ढाई साल से सी ई टी का एक पेपर नहीं हो रहा है, अभी भी उसकी नवंबर की डेट दे गए, जनवरी में कहने लगे थे हम पेपर लेंगे पेपर लेंगे, अभी तक पेपर नहीं लिया है। जब तक वो पेपर नहीं होगा ना उसके बाद भर्तियां शुरू होंगी, क्योंकि ये तो एक एस्टेट की तरह क्वालिफिकेशन टेस्ट है, इसमें भी बहुत सारी कमियां हैं।
पिछले समय में भी मुख्यमंत्री ने ऐसा कहा होगा या फिर एचएसएससी बोर्ड के चेयरमैन ने कहा था भी सीईटी का एग्जाम जल्दी से जल्दी क्लियर कराया जाएगा, बच्चों का कंडक्ट कराया जाएगा। अब इन्होंने कंपनी को इसका कॉन्ट्रैक्ट दिया है, आपको क्या लगता है अभी इस पेपर को जल्दी से जल्दी करवा देंगे या फिर इसके खिलाफ भी पीछे कुछ न कुछ साजिश है?
सर ऐसा है, सरकार कमीशन पे डाल देती है, कमीशन सरकार पे डाल देता है। वो कहते हैं कि हम करवा देंगे, सरकार कह रही कभी हम करवा देंगे, कभी एनटीए पे डाल देते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है, पिस तो इसमें बेरोजगारी हो रहा है। बेरोजगारी पे हम नंबर वन है, हरियाणा नंबर वन है, आपको भी पता है सीएमआई के आंकड़े चौंतीस पॉइंट एक के साथ हम नंबर वन है।
लेकिन सरकार तो कह रही है हमने हर बच्चे को रोजगार दिया है और हम आगे भी हमारी कोशिश जारी रहेगी प्रत्येक बच्चे को रोजगार मिले, ये तो आप कह रहे हो।
जब से मनोहर सरकार टू आई है, कोई भी एक कैंडिडेट मेरे को बाहर ये कह दो आके कि भाई हमें भर्ती किया है इन्होंने, क्योंकि सिर्फ भर्तियां वापस ही वापस ली हैं, सिर्फ ये कह के कि हम सीट के थ्रू भर्ती करेंगे, सीट का पेपर ही नहीं हो रहा है, पिछले ढाई साल से पेपर नहीं हो रहा है कि ढाई साल से सरकार आई है, तो कैसे कह सकते हैं कि मैं हमने, हमने हर आदमी को रोजगार दिया है। अब हम हरियाणा पुलिस के कैंडिडेट हैं, पचपन सौ मेल कांस्टेबल हैं, ग्यारह सौ फीमेल कांस्टेबल हैं, मतलब छियासठ सौ, छियासठ सौ ये अभ्यर्थी नहीं है, छियासठ सौ परिवार हैं जो तनावग्रस्त हो रखे हैं। अगर सरकार की मंशा होगी, मंशा होती तो वो कमीशन से जाके डाटा लेता और कोर्ट में जाके पेश करता, तब ये भर्ती पूरी हो जाती और हम जल्द से जल्द ज्वाइनिंग हो जाते।
तो सर आपकी कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन संस्था है जो आपके खिलाफ आपके मुद्दों को उठा कर सरकार के सामने रख सके?
सर हमने ऐसा है कि एक टेलीग्राम का ग्रुप बनाया हुआ है कोई हरियाणा पुलिस वॉरियर के नाम से, उसमें हम इकट्ठा हैं। एक और हरियाणा कांस्टेबल दो हज़ार बाईस के नाम से एक ग्रुप है, वहाँ हम इकट्ठा रहते हैं। और ऑर्गेनाइजेशन में, हाँ जी, हाँ जी।
ये तो सर ग्रुपों की बात हो गई। अगर मान अगर आपको कभी मुख्यमंत्री से मिलने का मौका मिले, आपको उनके हाउस पे जाने का मौका मिले, तो आप उनके सामने क्या-क्या मुद्दे रखेंगे अपने रोजगार के?
सबसे पहले तो सर हम तो हरियाणा पुलिस के चयनित अभ्यर्थी, हम सबसे पहले तो अपना ही मुद्दा रखेंगे जी। उसके बाद दूसरा एक सीईटी का मुद्दा बन रहा है और तीसरा सबसे बड़ा मुद्दा है जी शिक्षा का, क्योंकि स्कूल बंद हो रहे हैं, चिराग योजना करके प्राइवेटों में एडमिशन करवाए जा रहे हैं और सरकारी स्कूल खाली पड़े हैं। बहुत सारे स्कूलों में एक एक टीचर है, तो शिक्षा का भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है।
तो आपके अगर आपका कोई गुट तैयार हो जाए और आपको आंदोलन करने का मौका मिल जाए तो आप अपनी मांगों को कहाँ कहाँ पर जाकर अपने बच्चों बच्चों को इकट्ठा करके ले जाएंगे और कहाँ पर, मतलब अगर रोड पे उतरना पड़ा तो क्या आप रोड पे उतरने को तैयार हो?
बिल्कुल है तैयार। मेरा नाम अनिल कुमार है, मैं हरियाणा पुलिस मेल कांस्टेबल का सिलेक्टेड अभ्यर्थी हूँ। देखो भाई साहब, तकरीबन छः महीने सात महीने से तो हम वेट कर, कर रहे हैं इसका भाई पीएसटी भी हो गया, पीएमटी भी हो गया, घर बैठे पहले तो वेट किया हमने रिजल्ट का, रिजल्ट आ गया तो अब हम ज्वाइनिंग का इंतज़ार कर रहे हैं। कोर्ट कोर्ट खेला जा रहा है कमीशन के द्वारा और सरकार के द्वारा। अब इतने दिन हो गए हमें घर बैठे मानसिक तनाव से इतने ग्रस्त हो चुके हैं हम। पड़ोस वाले पूछते हैं, घर वाले पूछते हैं, रिश्तेदारी वाले पूछते हैं कि भाई कब जाएगा। सीधी बात तो ये है, अगर हमें अगर हमें सत्रह तारीख को हमारा अगर कोई सॉल्यूशन नहीं हुआ कोर्ट में, हम सरकार के खिलाफ और जो हरियाणा एचएसएससी कमीशन है, एचएसएससी कमीशन जो भर्ती करवाता है, इसके खिलाफ हम रोष प्रदर्शन करेंगे। या तो पंचकूला में करेंगे, सरकार के खिलाफ करना होगा तो करनाल में करेंगे, हरियाणा एसएससी के खिलाफ पंचकूला में करेंगे। और एजी डीएजी जो भी इस पे नहीं जा रहे, तारीख पे नहीं जा रहे कोर्ट में। अब सत्रह अगस्त की आगे तारीख है कोर्ट में, अगर वो अब नहीं जाएंगे तो हम सरकार के खिलाफ और एजी के खिलाफ भी हम रोष प्रदर्शन करेंगे। बहुत बढ़िया।
अगर सर सत्रह अगस्त को भी कोई आपको न्याय नहीं मिला तो आगे आपकी क्या रणनीति इसके खिलाफ?
आगे रणनीति भाई साहब, हम रोड पे ते-, आने को तैयार हैं। सभी बच्चे जो भी हमारे पीछे बैठे और भी ग्रुप में भी हमारे साथ तकरीबन पाँच से साढ़े पाँच हज़ार बच्चे हैं जो जुड़े हुए हैं लगातार। और हम अगर बोलेंगे उनको कि जहाँ पे भी प्रोटेस्ट करना होगा, अगर सत्रह तारीख को रिजल्ट नहीं आता तो हम रोडों पे आने को तैयार हैं, चाहे हमें कुछ भी करना पड़े। रिजल्ट के लिए हमारा अधिकार है रिजल्ट लेना। और कोर्ट में से निकालो इस भर्ती को, मैं सरकार से यही अपील करना चाहूँगा, कोर्ट से निकालो भर्ती को हरियाणा एसएससी से, और इसको पुलिस डिपार्टमेंट के पास भेजो कि वो हमारी ज्वाइनिंग करवाई। इतने दर बदर धक्के खाने से, ठोकरे खाने से हम परेशान हो चुके हैं।
सर सरकार की तरफ से अभी तक आपको कोई आश्वासन मिला है?
सरकार की तरफ से कोई आश्वासन नहीं मिला, मिल रहा। सरकार की तरफ से मिल रही तारीख, और वो भी कोर्ट में। बहुत दिन हो गए, छः महीने सात महीने हो गए, हमें बस दुखी हो चुके हैं।
तो सर आपको क्या लगता है कोर्ट इस मामले को कब तक निपटा कर आपको ज्वाइनिंग करा देगी या फिर आपको सारी उम्र ऐसे ही देखना सुनता रहना पड़ेगा?
भाई साहब देखो, कोर्ट में जाना सबका अधिकार है। कोर्ट में सत्रह तारीख है। अगर ये बताओ आप, सरकार की जो बॉडी है हरियाणा एसएससी, अगर वो ही उसमें एविडेंस पेश नहीं करेगी तो कोर्ट क्या करेगा? कोर्ट तो नेक्स्ट हियरिंग ही देगा। तो हरियाणा एसएससी का ये दायित्व बनता है, सरकार का ये दायित्व बनता है कि उसमें एविडेंस दिए जाएं, कोर्ट में एविडेंस दिए जाए, जिससे फर्दर प्रोसेस जज साहिबा जो जयश्री ठाकुर वो आगे हमारा प्रोसेस को आगे बढ़ा सके और उस पर वर्डिक्ट दे सके।
तो सर आपका और बेरोजगारी के मुद्दे पर क्या कहना है?
बेरोजगारी के मुद्दे से पहले सर मैं एक बात कहना चाहूँगा, मेरे सभी चयनित अभ्यर्थियों से एक बड़ी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आप है ना अभी एक बार प्राइवेट वकील की चीज़ है ना जो आप सोच रहे हैं एक बार मत कीजिए, क्योंकि सत्रह तारीख मैं जैसे चंडीगढ़ गया था, पाँच चार वकीलों से मिल के आया मैं, जैसे जो अनुराग गोयल हैं, इखलास खान है, बहुत सारे ऐसे वकील हैं जो बहुत मतलब सुपर वकील हैं जिन्होंने नॉलेज है, उनसे मैंने बात की थी कि अभी आपको थर्ड पार्टी वकील करने की थोड़ी ज़रूरत नहीं है। और मैं इसलिए हाथ जोड़ के अरदास करना चाहूँगा भाई बच्चों से सबसे कि अभी आप लोग है ना प्राइवेट वकील के बारे में मत सोचिए, क्योंकि लीगल एक्सपर्ट जो लोग हैं ना वो अभी ये कह रहे हैं कि इस इनकी वजह से मतलब अगर प्राइवेट वकील करोगे तो आपकी भर्ती लंबी खींच सकती है। तो बाकी आप लोग जितने भी सिलेक्टेड चयनित अभ्यर्थी हैं, आपका जो अंतिम निर्णय होगा मैं उस पर आपका साथ दूंगा। मैं अकेले मेरे ये मेरी बात नहीं है, ये मैं लीगल एक्सपर्ट और वकीलों की बात आपको बता रहा हूँ, जो बता रहा हूँ मेरी तरफ से नहीं है।
और एक हाँ, एक बात और है, जैसे ये एजी आएगा, मान लो सत्रह तारीख को प्रेजेंट हो गया विद एविडेंस, एविडेंस के साथ, और प्राइवेट वकील हमने कर लिया, पैसे भी लगेंगे उसमें, बच्चों के सभी के लगेंगे, वैसे भी लूटे पिटे बैठे हैं, बेरोजगारी बैठे हैं घर पे, उसमें पैसे भी लगेंगे।
और हाँ
और दूसरी बात, अगर एजी आएंगे वहाँ पे कोर्ट में हमारी पैरवी करने सरकार की तरफ से, एचएसएससी की तरफ से, तो वो जो प्राइवेट काउंसिल होगी वो उनको सिर्फ असिस्ट कर रही होगी और कुछ नहीं है उनका काम। इसलिए एक बार पैसे वेस्ट मत करो, हम कर रहे हैं जो भी है रिजल्ट के लिए, इसके ज्वाइनिंग के लिए।
सर आपने भी कोई ना कोई एग्जाम दिया होगा अभी तक तो?
हाँ, नमस्कार सर, मैं भी हरियाणा पुलिस का चयनित अभ्यर्थी हूँ।
शुभकामनाएं सर आपको।
धन्यवाद।
और आपको क्या लगता है सरकार आपकी ज्वाइनिंग कब तक करा देगी?
जिस तरह जो प्रोसेस चल रही है उसके अकॉर्डिंग तो लगता नहीं सरकार जल्दी से जल्दी कुछ करेगी। जो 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 भी जो भी अभ्यर्थी हैं सिलेक्ट नहीं हुए, उन्होंने केस किया, उनका हक है, उन्होंने केस किया। अगर उनका कोई इशू है तो सरकार या कमीशन को उस इशू को सॉल्व करना चाहिए, उसके बाद फिर भर्ती करवानी चाहिए। लेकिन ये तो कोर्ट में आ ही नहीं रहे। जो वकील है इस कमीशन का वो कोर्ट में पेश ही नहीं हो रहा, एविडेंस ही नहीं दे रहा। बिना इसके तो फिर तारीख पे तारीख वो सनी देओल वाला डायलॉग यहाँ पर सच साबित हो रहा है।
तो सर ये जो हरियाणा बोर्ड के चेयरमैन हैं वे भी तो बयानबाजी करते रहते हैं, वे हमने भर्तियां पूरी की हैं, भर्ती। आपको किस हद तक लगता है कि इस चेयरमैन ने अपनी अपनी जो कई जुबान है वो पूरी की है और अपनी बातों पे खरा उतरे हैं? किस हद तक आपको ये लगता है चेयरमैन अपनी बातों पर किस हद खरे उतरते हैं?
ये भाई बताएंगे।
तो आप बताइए सर, इसके बारे में आपका क्या कहना है?
सर, चेयरमैन की मैं बात करता हूँ। चेयरमैन ने अब तक जितनी बार भी बयान दिया है कि अपना एजी उस तारीख को चला जाएगा, हम तब तक सारे एविडेंस दे देंगे, हर बार उनकी बात गलत सिद्ध हुई है। अब की बार भी मुझको तो नहीं लगता कि उन्होंने ये चीज़ें एविडेंस दिए भी होंगे। जैसे कल परसों दो चार दिन पहले मिल के भी आए हैं, तब तक तो दिए नहीं थे उन्होंने कोई एविडेंस, और मेरे को नहीं लग रहा सत्रह की हियरिंग तक भी वो ऐसे एविडेंस दे देंगे।
जैसा कि विधानसभा का सत्र आप लोगों ने भी देखा होगा, उसमें विपक्ष का कोई नेता ने तो उठाया होगा मुद्दा रोजगार के ऊपर, और जो जिसकी सरकार है मनोहर सरकार है, मनोहर सरकार कहती रहती है हमने बच्चों को रोजगार दिया। तो आपको क्या लगता है अभी विधानसभा सत्र के अंदर सरकार ने मुद्दा नहीं उठाया, तो आपको लगता है भी ये सरकार भर्ती पूरी कर देगी या नहीं करेगी?
सर, जो अभी तक के हालात है उससे तो लगता नहीं सर कि ये भर्ती पूरी होगी। अगर हम इंतज़ार कर रहे हैं, कोर्ट में जाती है एचएसएससी तारीख पे तारीख लेती रहती है। हमारा तो इनसे एक ही डिमांड है कि कोर्ट में भर्ती हो, पूरे फेयर तरीके से हो। हम ये नहीं चाहते कि अनसेलेक्टेड भाइयों के साथ भी भेदभाव हो, बट जो सरकार के हालात है उससे लगता नहीं कि ये कोई भर्ती पूरी करना चाह रही है।
तो दोस्तों, जैसा कि हमारे साथ ये बच्चे जुड़े थे और इनका कहना है कि सरकार इनकी नियुक्ति जल्दी से जल्दी कराए और जितनी भी भर्तियां पेंडिंग पड़ी है उनकी भर्तियों को पूरा करें और जो भर्तियों की ज्वाइनिंग अभी बाकी है उन ज्वाइनिंग को भी पूरा करने का काम करें। मैं नदीम खान, Bindas Haryana.